नमस्कार स्वागात है आपका विहारी नियूज में अमेरतन सेन भारती आज हम बात करेंगे एक ऐसे दास्तावेज के बारे में जो कि अब हमारे जीवन का अहम हिस्सा बनने जा रहा है विहार सरकार ने अब अधार कार्ड की तरह अब आवासिय परमान पत्र को भी पहचान पत्र के रूप में सामिल कर लिया जी हाँ अब तक आप अधार कार्ड और पैन कार्ड में फोटो देखते थे और यह एक परमान पत्र की रूप में हमारे साथ होता था लेकिन अब अब भी फोटो लगा रहेगा जिसे आप एक पता सत्यापन के रूप में इस्तमाल कर सकते हैं राज में बनने वाले अब सभी आवासिय परमान पत्र में स्वाभी परमानित फोटो अनिवार कर दिया गया है अंचल कार्यालों से जारी होने वाले सभी आवासिय परमान पत्र में आवेदक की तस्वीर अनिवार रूप से रहेगी इसके लिए एक बड़ा लाग यह होगा कि अधार पंजिकरन व सत्यापन में आवासिय परमान पत्र को मानता दी जाएगी समान परसासन विभाग ने इसे ततकाल परमान पत्र के लिए आवेदक को अपना हस्ताचर किया हुआ फोटो आवेदक के उपर दाहिनी तरह लगाना होगा इसी फोटो को असकैन कर अंचल कर जाले फोटो युक्त आवासिय परमान पत्र जारी करेगा इस पूरे परकरन को लेकर संजुक सचिम ने का कि केंदर सरकार ने अधार पंजिकरन और पता सत्यापन के लिए आवासिय परमान पत्र को भी मानता दे दी है आपको पता दें कि इससे पहले यह नियम सिर्फ आर्थिक रूप से कमजोर बर्ग के लोगों के लिए ही था लेकिन अब यह सभी लोगों के लिए अनिवार रूप से कर दिया गया है BCS रूप सी OBC और SCST पर्मान पत्र के लिए सबसे उपयोगी है आम तोर पर जाती आय और रिवास पर्मान पत्र राज और किंदर सरकार के योजना और छात्रविर्ती से पैसा प्राप्त करने के लिए यह अवस्यक होती है RTPS सेवा उंपलस Online Repository में सभी सनलगन दास्तावेजों का प्रबंधन और रख रखाव करते हैं और उन्हें सभी सेवाओं में उपयोग करते हैं और खेर RTPS Online Portal से क्या-क्या लाव है इस RTPS online portal के माध्यम से बिहार राज के नागरिक RTPS स्ववाओं का आसानी से लाव उसा सकते हैं देश के नागरिकों के लिए सरकार विभिन सरकारी योजनाओं चला रही है जिसमें जाती निवास आय पर्मान पत्र का उपयोग किया जाता है इसके बाद आप सभी सरकारी योजनाओं का इसे लाव उठा सकते हैं बाज और किंद्र सरकार दवारा चलाई जा रही है इसकर बना जाता है इसके अगले जो लाव को लिए अडविशन भी इन दास्तावेजों की जरुवत होती है, जो की आटी पीस से असानी से बना जा सकता है, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि बहुत सी ऐसी सरकारी योजनाई होती है, जिसका लाव पराप्त करने के लिए उनके पास जाती परमान पत्र, आय परमान पत्र और अपने पते का प सकारी योजना के लिए, तो अब दक आप अधार कार्ड, वोटर कार्ड और पैन कार्ड को फोटो अधारित एक दास्तावेज के रूप में इस्तमाल करते रहे थे, लेकिन अब आप अपने आवासिय परमान पत्र को भी एक दास्तावेज के रूप में इस्तमाल करेंगे, तो बिहार और बिहार से जड़ो ही और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियूज के साथ मुझे देजिया इजाज़त धन्यवाद